चैप्टर है बच्चों वो है, अ, टू डी, टू डायमेंशनल मोशन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो टू डायमेंशनल मोशन से शुरुआत करते हैं और आज टू डायमेंशनल मोशन पढ़ते हैं। लेकिन मेरी रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने वन डायमेंशनल मोशन पे कमांड नहीं किया है तो इस टू डायमेंशनल मोशन पे को थोड़ा सा आपके लिए भारी पड़ेगा। तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे सभी से कि टू डायमेंशनल मोशन अगर आपको पढ़ना है तो वन डायमेंशनल मोशन पे कमांड होना चाहिए, जो कि मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं। ठीक, तो जरा ध्यान से सुनिएगा, टू डायमेंशनल मोशन में होता क्या है। पहले तो टू डायमेंशनल मोशन की सर डेफिनेशन क्या है। तो टू डायमेंशनल मोशन बच्चों देखते हैं क्या होता है। सबसे पहले डेफिनेशन पर आते हैं। टू डायमेंशनल और थ्री डायमेंशनल मोशन की और थ्री डी मोशन की डेफिनेशन होती है, if, if direction of acceleration and velocity is not along same line, along same line, ठीक है, then motion will not be 1D, will be 2D or 3D motion. So if direction of acceleration and velocity is not along the same line, then motion will be 2D or 3D motion. ठीक है बच्चों, अच्छा ये तो हो गई डेफिनेशन। अब आते हैं any two dimensional motion can be represented as a combination of two one dimensional motion. यार ये कैसे आपने कह दिया, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि कह तो इसको लोग सभी देते हैं, मानते तो सभी लोग हैं, सब लोग कह देते हैं कि हाँ ये तो होता है, इसमें क्या कौन सी बात हुई, लेकिन, लेकिन प्रूफ बिना किए हम कैसे मान लें भाई? अगर प्रूफ ही नहीं है हमारे पास तो हम किसी चीज को कैसे मान सकते हैं ना। तो जैसे पोजीशन वेक्टर की बात करता हूँ, पोजीशन वेक्टर टू डायमेंशन में क्या होता है, X I cap plus Y J cap, ये होता है पोजीशन वेक्टर, ठीक। अच्छा, वेलोसिटी वेक्टर अगर मैं आपसे पूछूं डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, तो आप यही तो पढ़ेंगे, यही तो पढ़ाया मैंने आप लोगों को, d r by d t, ऐसे तो क्वेश्चन भी किए हैं बच्चों। तो क्या लिखेंगे बच्चों, d x by d t i cap plus d y by d t j cap, यही लिखा जाएगा, है ना। अच्छा, अब ये बताइए कि अगर मैं वेलोसिटी को एक्स और वाई कंपोनेंट के टर्म में लिखूंगा तो मैं ऐसे तो लिखूंगा जो आई कैप के साथ आता है वो एक्स कंपोनेंट we x और जो वाई कैप वाई के साथ जे कैप के साथ आता है वो वी वाई कहलाता है। तो क्या मैं यहाँ से ये एक बात कंक्लूड कर सकता हूँ कि we x जो है बच्चों ये d x by d t है और वी वाई जो है ये d y by d t है। क्या ये कंक्लूड किया जा सकता है? ठीक है, क्लियर है। अच्छा, अब एक बार इसको और डिफ्रेंशिएट कर देते हैं वेलोसिटी को, या यूं कहें कि पोजीशन वेक्टर को एक बार और कर देते हैं डिफ्रेंशिएट। तो क्या आएगा बच्चों, हम इसको d two r by d t two भी कह सकते हैं, हम इसको d v by d t भी कह सकते हैं, कह सकते हैं ना। अच्छा, क्या आएगा ये, ये आएगा d two x by d t two i cap plus d two y by d t two j cap, या फिर d v x by d t i cap plus d v y by d t j cap. ठीक, इसी को तो एक्सीलरेशन बच्चों बोला जाता है, यही तो एक्सीलरेशन होता है। अच्छा, अब एक्सीलरेशन जो है अगर उसके x y x component a x है एक्सीलरेशन का और वाई कंपोनेंट ए वाई है, तो एक्सीलरेशन को कैसे लिखा जाता है बच्चों, a x i cap plus a y j cap, ऐसे ही तो लिखा जाएगा, है ना। तो ये ए एक्स आई कैप और ए वाई जे कैप के बराबर होगा। अच्छा, तो इससे आपने सर जी क्या कंक्लूजन निकाला इन दो इक्वेशन से? देखिए क्या निकाला कंक्लूजन बच्चों, इससे मैंने ये कंक्लूजन निकाला कि a x equals to d v x by d t equals to d two x by d t two, ठीक, and a y equals to d v y by d t या फिर d two y by d t two. सहमत है बच्चों? क्लियर है यहां तक? उसमें तो बहुत सिंपल है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, और है तो पूछ लो कमेंट सेक्शन में डाल करके। अच्छा, अब आगे ध्यान दीजिएगा, मैं क्या कहता हूं, मैं ये कहना चाह रहा हूं आपसे कि यार अगर मान लीजिए दो पार्टिकल होते, दो पार्टिकल, टू पार्टिकल्स, दो पार्टिकल्स हैं, ठीक। उनमें से एक पार्टिकल जो है वो एक्स एक्सिस के अलोंग चल रहा है, तो उसका पोजीशन एक्स, उसकी वेलोसिटी मैं we x से डिनोट कर रहा हूँ और उसका एक्सेलरेशन ए एक्स से डिनोट कर रहा हूँ, ठीक। अच्छा, दूसरा पार्टिकल जो है बच्चा वो वाई एक्सिस के अलोंग चल रहा है, तो उसकी पोजीशन मैं वाई से, वेलोसिटी मैं वी वाई से और एक्सेलरेशन ए वाई से डिनोट कर रहा हूँ, ठीक। ये दो अलग अलग पार्टिकल है, ठीक है। क्या मैं यहाँ पर ये कह सकता हूँ कि we x बराबर पहला पार्टिकल जो हमारा है उसकी velocity d x by d t से रिप्रेजेंट की जाएगी और उसका acceleration d v x by d t से रिप्रेजेंट किया जाएगा। किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा भाई? इसको थोड़ा सा साइड में लिख देता हूँ, d v x by d t से रिप्रेजेंट किया जाएगा। इसी तरीके से जो y वाला पार्टिकल है उसके लिए क्या लिख सकते हैं बच्चों? उसके लिए हम ये लिख सकते हैं कि इसका, इसकी velocity d y by d t लिखी जा सकती है, ठीक है, और इसका acceleration d v y by d t लिखा जा सकता है। दो अलग अलग पार्टिकल हैं, ठीक, ध्यान से सुनिएगा। अच्छा ये बताइए, इन दोनों इक्वेशन में, इन दोनों इक्वेशन में अगर आप ध्यान से देखें बच्चों, तो vx जो है, vx और vy तो अलग अलग है, लेकिन टाइम तो दोनों में सेम ही है ना। इन दो इक्वेशन में जो पहले वाली मैंने कहा था एक पार्टिकल टू डायमेंशनल मोशन कर रहा था, तो उसके लिए ये इक्वेशन से ये रिजल्ट आया था, एक्सेलरेशन का ये रिजल्ट आया था। चेक करो ये रिजल्ट और ये रिजल्ट, क्या ये रिजल्ट और ये रिजल्ट सेम है क्या? चेक करिए, सेम है। इसलिए, इसलिए हमने ये स्टेटमेंट दिया है जो लिखा है ऊपर। क्या स्टेटमेंट लिखा है? Any two dimensional motion can be represented as a combination of two one dimensional motion. आई बात समझ में? ठीक। बिल्कुल। क्या ये समझ पा रहे हो कि नहीं कि अगर एक पार्टिकल टू डी मोशन कर रहा है तो हम कह सकते हैं दो पार्टिकल अगर वन डी मोशन करते, एक ये वाला और एक ये वाला, उससे जो इक्वेशन आती वो वही इक्वेशन इन दो पार्टिकल के कॉम्बिनेशन से जो इक्वेशन आएगी वही इक्वेशन टू डी मोशन में होगी। अब जरा कंक्लूड करने जा रहे हैं।
ये मैंने लिखा है, ये लिखा है का मतलब क्या है, आज के बाद कोई पार्टिकल अगर फेंका जा रहा है मान लीजिए कुछ वेलोसिटी से, ठीक है, तो हम उसके दो कंपोनेंट करेंगे, वी एक्स, उसके एक्सेलरेशन के कंपोनेंट करेंगे ए एक्स, उसकी वेलोसिटी के दूस-, दूसरा कंपोनेंट ए वाई और वी वाई, ये कर दिया। अब इसको रिप्लेस करेंगे इन दो के कॉम्बिनेशन से। क्लियर है बच्चों? मतलब हम मान लेंगे हमें दो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, दो वन डी के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, एक टू डी का नहीं सॉल्व करना, दो। अच्छा, इन दोनों में कॉमन क्या है बोलो, क्या कंस्टेंट है इन दोनों के ऊपर, क्या चीज कॉमन होनी चाहिए कि टाइम, कि मतलब सर मतलब बताता हूँ, ध्यान से सुनना। मान लीजिए ये पार्टिकल यहाँ पहुंच गया, यहाँ पर ये एक्स एक्सेस है, ये वाई एक्सेस है, टू डी मोशन कर रहा है। तो ये बताइए जिस समय एक्स वाला पार्टिकल यहाँ होगा, इस जगह होगा, पोजीशन ए पर होगा, तो वाई वाले के ऊपर कंपल्शन है कि नहीं है कि ये बी पर ही होगा? तो सेम टाइम पर दोनों दोनों के ऊपर क्या कंस्टेंट है, टाइम का, टाइम का कंस्टेंट है। किसी गिवन टाइम पर एक्स और वाई में जो रिलेशनशिप है बच्चों, वो गिवन टाइम पर फिक्स होगी, ठीक। तो टाइम इनके बीच का कंस्ट्रेंट हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। But constraint is present for above statement, one of them should move along x axis and other along y axis. They both must be independent to each other and time is common for both. X और वाई मतलब रेक्टेंगुलर कंपोनेंट होने चाहिए, ये कंस्ट्रेंट हमने लिखा है रेक्टेंगुलर कंपोनेंट। ये नहीं कि किसी एंगल पर आपने कंपोनेंट कर दिया और फिर आपने काम कर दिया, तो ये नहीं माना जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, है ना। Component must be rectangular component, ठीक। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। पहले आपको दूंगा करने के लिए, फिर मैं करूंगा। Initial particle of a, uh, initial velocity of a particle is 330 I cap plus 40 j cap. Acceleration is इतना minus 10 I cap minus 10 j cap meter. Particle starts from यहाँ से, origin से start कर रहा है. Then find x coordinate of the particle when it will have maximum y coordinate. ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, इस समय रुक जाना, अभी कुछ भी नोट मत करना, इसको सॉल्व मत करना प्लीज, ध्यान से सुनना। क्वेश्चन बनाने वाला कैसे क्वेश्चन बनाता है उसे पता है ना, एक्स और वाई, एक्स और वाई में आपस में रिलेशनशिप, एक्स और वाई जो दो पार्टिकल हैं इनमें कॉमन क्या चीज होती है, क्या चीज होती है कॉमन, टाइम।
तो देखो कैसे क्वेश्चन पूछने वाला कह रहा है, कैसे पता चला टाइम कंस्ट्रेंट है। एक्स कोऑर्डिनेट तब बताइए, ऐसे नहीं कह रहा कि एक्स कोऑर्डिनेट कभी बताइए, एक्स कोऑर्डिनेट तब बताइए जब वाई कोऑर्डिनेट मैक्सिमम, जब, तब, जब, तब, जब, तब, जब का मतलब क्या है, क्या चीज कॉमन है दोनों में, टाइम। तो क्या करना है, वाई कब, एक्स कोऑर्डिनेट कब पूछा है, कब, जब वाई कोऑर्डिनेट मैक्सिमम हो, इसका मतलब टाइम निकालना है, कब का, जब वाई कोऑर्डिनेट मैक्सिमम हो तब का टाइम। जैसे ही वो टाइम आएगा सेम टाइम पर एक्स कोऑर्डिनेट निकालना है। क्लियर है? शुरू हो जाइए, मैं आपको एक मिनट दे रहा हूं, करिए कोशिश। चलिए सर एक मिनट हो गया तो स्टार्ट करते हैं। मैं लिखता हूँ वी एक्स या you x, initial velocity है ना, you x बराबर थर्टी, यू वाई बराबर फोर्टी, ए एक्स बराबर माइनस टेन, ए वाई बराबर माइनस टेन, और पार्टिकल स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, ओरिजिन से, ठीक है। तो दो पार्टिकल हैं, ध्यान से सुनना। पहला पार्टिकल ओरिजिन से स्टार्ट हो रहा है, इनिशियल वेलोसिटी थर्टी मीटर पर सेकेंड से, और उसका एक्सीलरेशन कितना है, टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर प्लस, ये ओरिजिन है, एक्स बराबर जीरो। दूसरा पार्टिकल स्टार्ट हो रहा है वाई बराबर जीरो से, अच्छा उसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, उसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, जल्दी बोलो, लिखा है फोर्टी मीटर पर सेकेंड, ठीक है, और उसका एक्सीलरेशन अपोजिट डायरेक्शन में टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्या आप कैसे ये दो वन डी के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं क्या अलग अलग? क्या भाई, तो आप सब, तो आप बोलोगे क्या सॉल्व कर सकते हैं, आप पूछिए तो सही, तो मैं टाइम दूंगा या टाइम नहीं दूंगा तो मुझे पता है दोनों चीज़ों में टाइम कॉमन है, तो मैं ऐसे पूछूंगा, जब y मैक्सिमम हाइट पर होगा, जब y का कोऑर्डिनेट मैक्सिमम होगा का मतलब क्या हुआ है, जब ये वाला पार्टिकल अपनी मैक्सिमम हाइट पर होगा, मैक्सिमम y कोऑर्डिनेट, तो मैक्सिमम x क्या होगा। याद करें एक पार्टिकल को जब हम ऊपर फेंकते थे और पूछते थे मैक्सिमम हाइट क्या है, याद है कैसे निकाल सकते हैं? बहुत आसान है। कैसे? वी वाई स्क्वायर बराबर U Y square plus two G H, अगर ये फॉर्मूला लगाएं उसमें फाइनल वेलोसिटी जीरो है, इनिशियल कितनी फोर्टी का स्क्वायर माइनस इसलिए क्योंकि फोर्टी ऊपर की ओर है, <clears throat> एच नहीं, या एच ऊपर की ओर है और एक्सेलेरेशन नीचे की ओर है, इसलिए आप बोल सकते हैं two into G ten H. सही है क्या? चलिए बताइए यहाँ से एच की वैल्यू बच्चों कितनी आ रही है? एच बोले तो वाई मैक्स, एच बोले तो वाई मैक्स, तो वाई मैक्स की वैल्यू आ रही है फोर्टी का स्क्वायर सोलह सौ डिवाइडेड बाई ट्वेंटी, तो ये कितना आ गया बच्चों एट्टी मीटर। लेकिन यार ये तो हमें चाहिए नहीं था, ये तो हमें चाहिए नहीं था। कि क्यों नहीं चाहिए था? अरे हमको क्वेश्चन तो समझो फिर से। अब इसीलिए मैंने इसको ऐसे ही सॉल्व करना शुरू कर दिया आपको दिखाने के लिए कि भाई ये समझिए, हमें टाइम निकालना होता है, वैन वैन जो कि बहुत आसान है। पता है किस टाइम पर? याद करें मैंने आपको क्लास में बहुत आसानी से ये चीज़ सोचना बताया था। चालीस है, दस दस से कम हो रही है तो कितने सेकंड में जीरो हो जाएगी? चार सेकंड में हो जाएगी जीरो, ठीक। तो आपसे पूछा जा रहा है चार सेकंड में एक्स कोऑर्डिनेट कितना होगा। ओ ये पूछा जा रहा है, तो x equals to U X T plus half A X T square, ये फॉर्मूला यूज करता हूँ। यू एक्स को इस साइड को पॉजिटिव लेता हूँ, thirty into four, acceleration opposite है, ठीक, माइनस हाफ एक्सेलरेशन की वैल्यू बोलो टेन इंटू टी स्क्वायर सोलह, तो ये आ गया एक सौ बीस मीटर माइनस अस्सी। बच्चों कितना आ रहा है बोलो? चालीस आ रहा है, फोर्टी मीटर आ रहा है, ठीक है। तो कुछ लोगों ने इसका आंसर निकाल दिया है, कुछ लोगों ने नहीं निकाला है, कुछ लोगों ने गलत निकाला है। चिरंजीव ने वो बात पकड़ ली है, हेयर वैसे वाई निकालने की जरूरत नहीं थी, बिल्कुल सही कह रहे हैं चिरंजीव, लेकिन मैंने जान के निकाला क्योंकि हमारी आदत जो होती है वो, वो मैं रिफ्लेक्ट करना चाहता था, वो मैं बताना चाहता था कि भाई मैक्सिमम वाई कोऑर्डिनेट की वैल्यू नहीं पूछी है, टाइम कौन सा, जब वाई कोऑर्डिनेट मैक्सिमम है तब एक्स क्या होगा वो ये पूछ रहा है, है ना। चलिए साहब आगे बढ़ते हैं। एक्स और वाई बेटा इंडिपेंडेंट होंगे आदित्य, अगर रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम है तो। डिपेंडेंसी टाइम के अलावा, इंडिपेंडेंट का मतलब टाइम के अलावा और कोई डिपेंडेंसी नहीं होगी आदित्य, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे बढ़े, तो फिर एक मिनट देता हूं और एक क्वेश्चन देता हूं, चलिए शुरू हो जाइए।
अनिश मंडल, सिलेबस अभी पहले मैं NSEP का सिलेबस खत्म कराऊंगा, NSEP के पहले 2023 NSEP के पहले NSEP का सिलेबस खत्म कराऊंगा। उसके बाद जब NSEP आप दे के आएंगे तो फिर मेरी क्लासेस चालू होंगी, फिर मैं INPHO के लिए आपको उस लेवल के INPHO के लेवल के क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराना शुरू करूंगा। फिर आप INPHO में एग्ज़ाम देंगे, अगर आपका हो जाता है तो फिर मैं आपको IPHO की प्रैक्टिस कराना शुरू करूंगा, मतलब पूरा साथ आपके आपका दूंगा। चलिए अब इस क्वेश्चन को करना सॉल्व करते हैं। तो फिर से वही बात, जैसे वहां पर मैक्सिमम वाई कोऑर्डिनेट पूछा था, वैसे हमने पता किया मैक्सिमम वाई कोऑर्डिनेट का मतलब क्या होता है, जब वाई वाई वाले पार्टिकल की वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। इस लैंग्वेज का ये मीनिंग निकाला था ना हमने बच्चों। तो वैसे ही एक्स एक्सिस कट करने का पहले मीनिंग निकालना पड़ेगा। तो अगर कोई पार्टिकल एक्स एक्सिस को कट कर रहा है बच्चों, तो मैथमेटिकल क्या आ, आप इक्वेशन लिखोगे इस चीज के करस्पॉन्डिंग, तो मैथमेटिकल इक्वेशन होगी y बराबर जीरो जब भी एक्स एक्सिस को कट करेगा। तो जानते हैं क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि जब y बराबर जीरो है तो x क्या है, और जब x बराबर जीरो है तो y क्या है। अब क्वेश्चन समझ में आया? तो और थोड़ा आसान करता हूं। जब x वाले पार्टिकल को आपने 30 से फेंका, इसका एक्सेलेरेशन कितना है 10, तो ये कह रहा है, और y वाले को कैसे फेंका, 30 से 40 से इस साइड, और इसका एक्सेलेरेशन इस साइड, इस साइड ten metre per second square, यही है। अब क्वेश्चन सुनना, क्वेश्चन ये है कि जब 30 वाला पार्टिकल x, ओहो उल्टा कर दिया बच्चों मैंने, चलो इसको x बोल देता हूँ <laughs> और इसको y axis बोल देता हूँ, ठीक है, प्लीज माफ करिएगा मुझको, है ना, x और y मैंने चेंज कर दिए हैं। तो बच्चों दोबारा नहीं बनाना चाहता, थोड़ा आलस कर रहा हूँ। बच्चों ये कह रहा हूँ कि क्वेश्चन ये है कि जिस समय ये अपने ओरिजिन पर वापस पहुंचेगा, x बराबर y x बराबर जीरो पर वापस पहुंचेगा, उस समय y क्या होगा, एक क्वेश्चन। फिर जब एक बार y बराबर जीरो पर दोबारा पहुंचेगा, दोबारा क्यों पहुंचेगा गुरुजी, क्योंकि इसका एक्सेलेरेशन अपोजिट डायरेक्शन में, इसलिए लौट के आएगा ना, ऐसे ही ये भी लौट के आएगा ना। तो जब ये लौट के अपनी पोजीशन पे आएगा एक पार्टिकल, तो दूसरा कहाँ पर होगा, ये क्वेश्चन है। तो चलिए बताइए ये लौट के कब आएगा, कि ये लौट के आएगा छः सेकंड पे, तीन सेकंड जाना और तीन सेकंड आना, और ये आठ सेकंड। तो कुल मिला के क्वेश्चन पूछा जा रहा है छः सेकंड पे y coordinate क्या होगा, y particle छः सेकंड पे कहाँ कहाँ होगा और x particle आठ सेकंड पर कहाँ होगा, ये क्वेश्चन है, ठीक है।
सॉरी, हाँ ठीक है, तो वाई पार्टिकल, वाई पार्टिकल कब, छः सेकेंड पर, तो वाई पार्टिकल छः सेकेंड पर, y equals to U Y T plus half A Y T square, ठीक है। यू वाई की वैल्यू बोलिए फोर्टी, कब, सिक्स सेकेंड पर, माइनस आएगा बच्चों, अपोजिट है, ए वाई की वैल्यू कितनी है, वाई एक्सीलरेशन टेन और टी स्क्वायर, टी का मतलब थर्टी सिक्स। देख लीजिए भाई, चलिए आंसर बताइए जल्दी से फटाफट। अभिषेक कुमार, बेटा ऑफलाइन में पढ़ाता हूँ, क्यों नहीं पढ़ाता हूँ, बहुत सारे बैच ले रहा हूँ। सौरभ कुमार जीरो कॉमा जीरो, वो तेरी तो द पार्टिकल जीरो कॉमा जीरो पे पहुंचेगा ही नहीं बेटा, तो कुछ गलती कर रहा है सौरभ। चलिए खैर मैं देखता हूँ, टू फोर्टी माइनस और यहाँ से कितना आएगा बच्चों, माइनस वन एट्टी, तो ये कितना आ गया सिक्सटी। वाई कोऑर्डिनेट सिक्सटी है, जब ये किसको कट करेगा, एक्स एक्सिस को, एक्स बराबर जीरो होगा, तो एक्स बराबर जीरो कहाँ होता है बोलिए, किस एक्सिस पर, एक्स बराबर जीरो वाई एक्सिस पर होता है ना, तो वाई एक्सिस पे कहाँ कट करेगा, सिक्सटी पर, तो ये वाई एक्सिस है और यहाँ पर ये कट करेगा कर्व पार्टिकल, ठीक है। चलिए अब एक्स एक्सिस को कब कट करेगा, मतलब वाई जीरो कब होगा, वाई जीरो आठ सेकेंड पर होगा, उस समय एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा, तो मैं लिखूँगा x equals to U X T, thirty T मतलब एट, माइनस तो समझ गए होंगे क्यों आएगा, half into ten into eight का स्क्वायर सिक्सटी फोर, ये आया थर्टी टू, तो ये आया टू फोर्टी माइनस बच्चों कितना थ्री ट्वेंटी, ओ हो हो ये तो निगेटिव आ रहा है, तो आएगा तो क्या दिक्कत क्या है, तो कितना आया जी दो टू, ये आया माइनस एट्टी मीटर। सौरभ कुमार ने बताया है, मैं कॉन्कर एट में पढ़ाता हूँ, चलिए thank you Saurabh. Minus eighty metre देख लीजिए सॉल्व करके आ रहा है कि नहीं आ रहा बच्चों, क्या भाई अनीश मंडल सिक्सटी आ रहा है आंसर तेरा, वाई तो माइनस एट्टी आना चाहिए यार, मैं गल, मैंने कुछ गलती की क्या, आ रहा है, ओके ओके। मैकेनिक्स कब तक कंप्लीट हो जाएगी, मैं एक बार शेड्यूल देख करके बेटा बता पाऊँगा, ऐसे नहीं बता पाऊँगा बच्चा, है ना। चलिए आगे बढ़े। हम्म, अगले क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाइए और मैं चाहता हूँ कि वो आपसे हो जाए। ओहो अगला क्वेश्चन है ही नहीं, कोई बात नहीं साहब, नहीं है तो ये समझ में आ गया यहाँ तक, ठीक। तो नहीं सर पिछले को बोला था, अच्छा अनीश ने पिछले का आंसर बोला था, ओके ओके अनीश बाबू।
चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आपके लिए एक दूसरे तरीके का क्वेश्चन। ये दूसरे तरीके का क्वेश्चन क्या है गुरुजी? दूसरे तरीके का मतलब ये है कि अभी तक हमने आपको जो क्वेश्चन दिया था उसमें एक्स वाई एक्सिस फिक्स थी, दी थी। इसमें देखिए चेक करिए, एक्स वाई एक्सिस नहीं दी है। दी है क्या? नहीं दी है। तो शुरू हो जाइए, कोशिश करिए सॉल्व करने की, फिर मैं बताता हूँ। आपको दो मिनट दे रहा हूँ। Velocity of a particle at t बराबर zero second is ten metre per second. बच्चों मैं दो से, दो मिनट या एक मिनट इसीलिए देता हूँ कि लाइव क्लास का आप पूरा मजा उठा पाएँ, वरना तो यूट्यूब रिकॉर्डिंग का भी मजा उठा सकते हैं अगर मैं लगातार पढ़ता चला जाऊँगा। नहीं, जो बच्चे मेरे से लाइव पढ़ रहे हैं उनको ये फील आए कि हाँ यार सर मेरे लिए एज ए क्लासरूम की तरह पढ़ा रहे हैं, इसलिए मैं ऐसा करता हूँ। थैंक यू कवि। तो velocity of a particle at t बराबर zero second is ten metre per second और उसका एक्सेलरेशन दिया है two metre per second square. Check करो दोनों के डायरेक्शन दिए गए हैं डायग्राम में। डिस्प्लेसमेंट बताना टी बराबर टू सेकेंड पर। चलिए शुरू हो जाइए। एक्सेस आपको चूज करनी है और उसके बाद काम करना है। पहले एक्सेस चूज करनी होगी, तब उसको दो अलग अलग एक्सेस में ब्रेक करोगे आप लोग, ठीक है। शुरू हो जाइए फटाफट जल्दी से। देखिए जरा ध्यान से सुनिएगा सभी लोग। दो तरीके की एक्सेस ली जा सकती हैं, एक जो डायग्राम में दी गई है हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल ऐसी एक्सेस ले सकते हैं। अगर आपने ऐसी एक्सेस ली बच्चों तो बताइए क्या होगा। जो वेलोसिटी आएगी इस साइड टेन मीटर पर सेकेंड और एक्सेलेरेशन के दो कंपोनेंट हो गए। ये माइनस टेन नहीं होना चाहिए, एक बार डायरेक्शन शो कर दिया तो माइनस का कोई मतलब होता नहीं है बच्चों, ठीक है। और इसके बाद acceleration two metre per second square third ये है एक्सेल, तो एक्सेलेरेशन के कंपोनेंट करने पड़ेंगे, है ना, एक इस साइड और एक इस साइड, यही करना पड़ेगा। अच्छा ये है two metre per second square, तो आप क्या करोगे, आप लिखोगे two sine sine thirty seven यानी two into three by five, इसका मतलब सिक्स बाई फाइव। और बच्चों इस साइड एक्सेलेरेशन कितना आ जाएगा component wise, two into cos thirty seven eight by five. तो टेन मीटर पर सेकेंड से मैंने एक पार्टिकल को फेंका है, इसका retardation eight by five metre per second square है, प्लस दूसरा पार्टिकल मैंने <coughs> देखो वेलोसिटी इनिशियल जीरो है ना, एक्स कंपोनेंट के अलावा रेस्ट से छोड़ा है, और एक्सेलेरेशन कितना है six by five metre per second square.
ये है बच्चों एक मेथड, ये एक मेथड है। मैं ऐसे सॉल्व अब नहीं करने जा रहा हूं, मैं ये बताने जा रहा हूं कि मैक्सिमम लोग यही मेथड फॉलो करते हैं। देखा नहीं वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल और खड़ाक से मार दिया, एक्सेस चूज करी और आंसर निकालना शुरू। थोड़ा ध्यान दीजिए, मैं एक्सेस ऐसी भी चूज कर सकता हूं, along the acceleration and perpendicular to the acceleration. क्यों गुरुजी ऐसे क्यों चूज करेंगे? देखता हूं, बताते हैं ऐसा क्यों करूं। ध्यान से सुनते जाइएगा, आप खुद रियलाइज कर लेंगे कि हाँ गुरुजी आप सही कह रहे हैं, ऐसे ही चूज करनी चाहिए। ठीक, इस बार मैंने एक्सीलरेशन के अलोंग एक्सिस चूज की है। मैं इसको मान लेता हूं एक्स एक्सिस और इसको मान लेता हूं वाई एक्सिस। ठीक, क्लियर है बच्चों? तो एक पार्टिकल क्या होगा, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर इसका एक्सीलरेशन होगा। चलिए वेलोसिटी के कंपोनेंट इस बार करने पड़ेंगे। आ, ये एंगल 37 होगा, तो इस साइड वेलोसिटी का बच्चों कंपोनेंट कितना आएगा, we cos 37, यानी कि 10 कॉस 37। 10 कॉस 37 कितना होगा, 8 मीटर पर सेकेंड। अच्छा, 10 साइन 37 6 होगा बच्चों। ये कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? ठीक है, तो एक पार्टिकल हो गया जो 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से जा रहा है और इसकी इनिशियल वेलोसिटी है 8 मीटर पर सेकेंड। क्लियर? ठीक है, प्लस प्लस दूसरा वाला पार्टिकल जो एक्स एक्सिस के लॉन्ग जा रहा है वो 6 मीटर पर सेकेंड से जा रहा है। चलिए बताइए इसका एक्सीलरेशन कितना है बच्चों, एक्सीलरेशन कितना है इसका? 0, मतलब ये कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा है। अब इन दोनों मेथड में देखिए, मेथड वन एम वन में <clears throat> सर ऑनलाइन में T E P S T E A S बना दीजिए आप तो। अच्छा बेटा, आप T E P S batch के हैं क्या विजयंत? तो 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और 8 मीटर पर सेकेंड, ये हो गया velocity and acceleration and velocity. दोनों में अंतर देखेगा बच्चों, मेथड 2 और मेथड 1। मेथड 1 में दोनों पार्टिकल के पास एक्सीलरेशन, याद करिए एक्सीलरेशन के साथ हमारे पास 5 इक्वेशन होती हैं। 5 इक्वेशन मैंने आपको पढ़ाई थी कांस्टेंट एक्सीलरेशन के साथ, ठीक है। लेकिन अगर मैं कहूं कांस्टेंट वेलोसिटी है तो एक ही इक्वेशन होती है, velocity equals to displacement upon time, इसके अलावा और कोई इक्वेशन नहीं होती। ठीक, अब जरा मेथड 2 में आइए।
वेलोसिटी और एक्सेलरेशन तो है लेकिन एक्सेलरेशन नहीं है, यानी कि यहाँ केवल एक इक्वेशन यूज होगी, यहाँ पाँच होंगी, जबकि यहाँ पर पाँच हो सकती हैं और यहाँ पर पाँच यूज हो सकती हैं। अब समझ में आ गया होगा कौन सा मेथड हमारे लिए सही है। तो हमसे पूछा गया दो सेकंड में डिस्प्लेसमेंट बच्चों, तो दो सेकंड में यहाँ से डिस्प्लेसमेंट निकालते हैं पहले पार्टिकल का जो कि आएगा y के अलोंग, फिर निकालेंगे दूसरे पार्टिकल का जो कि आएगा x के अलोंग। Y को अपन इधर ना लेकर के ऐसा कर लेते हैं, इस साइड <clears throat> x और इस साइड y ले लेते हैं, ऐसा कर लेते हैं। लिखा तो है नहीं मैंने, अब यहाँ पर लिख देता हूँ, ये है x और ये है y। और करेक्ट दोनों मेथड है। चिरंजीव ने पूछा करेक्ट तो है ना, बिल्कुल है। सेकंड वाले में केवल मैंने ये काम किया है बेटा, <clears throat> एक्सिस जो है ना, एक एक्सिस एक्सीलरेशन के अलोंग रखी है और एक एक्सिस एक्सीलरेशन के परपेंडिकुलर रखी है। तो एक्सीलरेशन का उसके परपेंडिकुलर कंपोनेंट तो जीरो होगा ना बच्चा। अब बची वेलोसिटी, वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकेंड दी गई थी, तो उसका x के अलोंग और y के अलोंग कंपोनेंट में ब्रेक कर लिया और वो मैंने यहाँ पर शो कर दिया। बस इस डायरेक्शन में एक्सीलरेशन का कंपोनेंट जीरो है तो ये जीरो आएगी। ठीक, यहाँ तक बात क्लियर है बच्चों? ठीक है जी, मेरे ख्याल से बात समझ में आई होगी। अच्छा, अब क्वेश्चन शुरू करते हैं। एट मीटर पर सेकेंड से बताइए कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगा x के अलोंग, तो मैं कहूँगा x equals to eight U T plus half A T square. ध्यान रखिएगा, तो u into two माइनस आएगा क्योंकि एक्सीलरेशन x के अलोंग अलग अलग है, हाफ ए कितना बच्चों टू इंटू टी स्क्वायर, कितने दो सेकेंड, तो ये चार आ गया, तो ये और ये कैंसिल हुआ, सोलह में से चार गया बच्चों बारह मीटर। ठीक, जरा वाई वाला देखो, वाई वाला तो कुछ है ही नहीं, एक ही क्वेश्चन यूज होनी है। वेलोसिटी इंटू टाइम, ये सिक्स इंटू टू बारह, ये भी आ गया। अरे तो डिस्प्लेसमेंट हो गया बारह root two, twelve root two is the displacement, it is the answer of this question, twelve root two metre. ये है क्वेश्चन, ये है आंसर। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ अगला क्वेश्चन आप जल्दी से बता पाएँगे। चलिए बताइए फटाफट अगले क्वेश्चन का आंसर आपके सामने।
अच्छा तो सेम क्वेश्चन है क्या? ओके, सॉरी सॉरी सॉरी, ये देख लीजिए, minimum velocity of the particle during the journey, minimum velocity of the particle during the journey. बहुत आसान है, फट से समझ में आएगा तुमको, पता है कैसे? देखो जरा, चलिए तो ध्यान से सुनिएगा जरा, हमने क्या किया था चेक करिए जरा। हमने आपसे बोला था पिछले क्वेश्चन में, यहाँ पर displacement of the particle at t equals to two second, ये पूछा था, ठीक है। अच्छा, डिस्प्लेसमेंट ऑफ द, तो ये आया था एट मीटर पर सेकेंड और ये आया था सिक्स मीटर। अच्छा, फिर हमने पूछा वेलोसिटी एट टू सेकेंड, ये सेम क्वेश्चन कहाँ था यार? वेलोसिटी एट टू सेकेंड कितना आएगा, ये एट और ये टू का रिटार्डेशन, तो दो सेकेंड में दो कितनी कम हो जाएगी, एक सेकेंड में दो कम हो रही है तो दो सेकेंड में चार कम हो जाएगी, तो इस डायरेक्शन में चार रह जाएगी, और इस डायरेक्शन में तो हमेशा ही कितनी है बच्चों, देखो जरा चेक करो, हमेशा ही सिक्स रहेगी क्या? हाँ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, root over four square plus thirty six. मैं कंफ्यूज हो गया था, किसी ने कहा था ये सेम क्वेश्चन है उस बात से, कोई बात नहीं। ये कितना आ गया, ये रूट फिफ्टी टू, ठीक, minimum velocity, velocity of the particle sorry at t equals to two second, ठीक है। अब आते हैं मिनिमम वेलोसिटी पे, minimum velocity of the particle during its journey. तो ये था एट मीटर पर सेकेंड, ये है two metre per second square. एक पार्टिकल एक्स वाला, दूसरा वाला बोलो कितने से चल रहा था, सिक्स से, और हमेशा ही सिक्स से चल रहा था, यस, क्योंकि इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन जीरो आया था। चलिए बताइए मिनिमम वेलोसिटी कब होगी, तो ध्यान से सुनना सभी लोग, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड होगा बच्चों v x square plus v y square, यही होगा। अच्छा ये बताइए, इसमें ये है वाई एक्सिस और ये है एक्स एक्सिस, वाई वाला तो कांस्टेंट है, चेंज हो ही नहीं रहा है, ठीक। क्या वी एक्स स्क्वायर कभी निगेटिव हो सकता है? नहीं हो सकता। तो मिनिमम वैल्यू इसकी क्या हो सकती है? मिनिमम वैल्यू बोलो, इसकी मिनिमम वैल्यू जीरो ही तो हो सकती है बच्चों। अरे बोलो ना, हो गया ना। तो अगर ये जीरो तो बचा क्या, सिर्फ वी वाई। तो आंसर है सिक्स मीटर पर, पर सेकेंड। कब? जब ये जीरो होगा। क्लियर, समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। The time when velocity is perpendicular to acceleration, जरा ये बताइए जल्दी से। आ गया? चलिए बहुत बढ़िया। The time when velocity is perpendicular to acceleration, ध्यान से सुनना, velocity is perpendicular to acceleration. अच्छा, एक्सेलरेशन था माइनस एक्स एक्सिस के along two metre per second square, ठीक है, और ये थी वाई एक्सिस, ये एक्स थी और ये वाई थी, ठीक है। क्वेश्चन का मीनिंग समझना कैसे निकालने जा रहा हूँ। एक्सेलरेशन कांस्टेंट है और हमेशा किसके अलोंग है? माइनस एक्स एक्सिस के अलोंग है, हमेशा माइनस एक्स एक्सिस के अलोंग है, देख लो कांस्टेंट भी है। अब पूछा time when velocity is perpendicular to its acceleration, इसका मतलब वेलोसिटी कुछ पूछना चाह रहा है जब पूरी की पूरी velocity, all velocity is along Y axis, ठीक। अब इसको फिर से एक और मीनिंग है इसका, व्हेन वाई एक्सिस के अलोंग पूरी वेलोसिटी कब होगी? जब उसका वी एक्स जीरो होगा। आया समझ में? तो वो वाला पार्टिकल जो हमने एक्स एक्सिस की ओर एट से फेंका था बच्चों, और इसका acceleration two metre per second square था पहला वाला, पूछा जा रहा है कब इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, मतलब पिछले ही वाला क्वेश्चन बन गया। तो कब हो जाएगी? चार सेकेंड। अरे आठ है, एट मीटर पर सेकेंड से फेंका है, हर एक सेकेंड में दो कम होती जा रही है, तो कितने सेकेंड में जीरो हो जाएगी? चार सेकेंड में। तो फोर सेकेंड आंसर आ गया। ठीक, देखा है ना, बढ़िया क्वेश्चन पूछने का अंदाज, सेम चीज को पूछने का नया तरीका। तो अब तैयार हो जाइए, पूरा क्वेश्चन आपको सॉल्व कर रहा करना है। ये रहा क्वेश्चन आपके सामने, एक एक करके एक एक पार्ट पूछता जा रहा हूँ। चलिए शुरू हो जाइए फटाफट जल्दी से।
ठीक है, एक बच्चे ने आंसर निकाल दिया, तो अब मैं शुरू करता हूँ। एक भी बच्चा अगर आंसर निकालता है तो, तो बच्चों किसके अलोंग कंपोनेंट करने चाहिए? एक्सेलरेशन के अलोंग। किसी ने पूछा क्यों, क्या अगर हम एक्सेलरेशन के अलोंग कंपोनेंट नहीं, नहीं करेंगे तो क्या मेरा आंसर गलत आएगा? जल्दी बोलो। अगर मैं एक्सेलरेशन के अलोंग कंपोनेंट नहीं करता हूँ, मैं किसी और डायरेक्शन में कंपोनेंट करता हूँ, तो क्या मेरा आंसर गलत आएगा? तो इस बात का आंसर है नो, आपका आंसर सही आएगा। बस सिर्फ कैलकुलेशन को इजी करने के लिए सोचा गया है कि कैलकुलेशन को कैसे इजी, कि देखिए कैसे इजी। मान लेते हैं ये है एक्स एक्सिस, तो एक पार्टिकल का एक्सेलरेशन तो 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, पूरा का पूरा एक्स के अलोंग, वेलोसिटी के दो कंपोनेंट करने पड़ेंगे बच्चों, ठीक है। एक कंपोनेंट कितना हो गया, दोनों जरा कंपोनेंट निकाल लेते हैं। ये आ गया v twenty cos thirty seven, twenty cos thirty seven का मतलब twenty into four by five मतलब सोलह, सिक्सटीन मीटर पर सेकेंड बच्चों। और इसी तरीके से twenty into three by five, ये कितना आया बच्चों, ट्वेल्व आया कि नहीं आया? तो इसका मतलब इस पार्ट, इस क्वेश्चन को दो पार्ट में ब्रेक करना है। एक पार्टिकल ध्यान से सुनना, जिसको फेंका गया है इस डायरेक्शन में सिक्सटीन मीटर पर सेकेंड से, और इसका एक्सेलरेशन है इस डायरेक्शन में 4 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है कि नहीं है, प्लस दूसरा पार्टिकल जिसको वाई एक्सिस के अलोंग फेंका गया है, वाई एक्सिस के अलोंग फेंका गया, कितनी वेलोसिटी से फेंका गया बच्चों, 12 मीटर पर सेकेंड से फेंका गया है। लेकिन ये वेलोसिटी कैसी है, कांस्टेंट है। कि क्यों कांस्टेंट है? क्योंकि इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन जीरो है। तो अब पूछा जा रहा है दो सेकेंड में, दो सेकेंड में कितना डिस्प्लेसमेंट होगा, तो मैंने कहा एक्स के अलोंग निकाल लो, वाई के अलोंग निकाल लो, under root x square plus y square. अरे कोई पार्टिकल अगर एक्स के अलोंग इतना चलता, वाई के अलोंग इतना चलता, तो उसका डिस्प्लेसमेंट, ये वाला डिस्प्लेसमेंट तो under root x square plus y square होगा ना यार, अगर स्टार्टिंग से वो यहाँ से यहाँ पहुँचता है तो होगा ना भाई, ठीक है। चलिए तो दो सेकेंड में ये कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, तो मैंने कहा वाई आ गया बारह इंटू दो मतलब चौबीस मीटर। चलिए एक्स देखते हैं, एक्स कितना आएगा, यू टी, अब तो यहाँ पर वो फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, तो यू सोलह इंटू कितने समय बाद दो, माइनस क्यों, क्योंकि एक्सीलरेशन और वेलोसिटी अपोजिट डायरेक्शन में, सोलह इंटू हाफ, हाफ के हाफ इंटू एटी, ए कितना हुआ फोर, टी स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर मतलब फोर।
कितना आ गया बच्चों? ये आ रहा है बत्तीस माइनस आठ। ओहो, ये तो फिर ये भी ट्वेंटी फोर आ गया, क्या बात है। ये मत सोच लेना कि हमेशा आंसर रूट टू वाला आता है, एक्स और वाई के डिस्प्लेसमेंट हमेशा सेम आते हैं, नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है, कोइंसिडेंटली दोनों क्वेश्चन में ऐसा हुआ है, ठीक है। तो वाई भी ट्वेंटी फोर और एक्स भी ट्वेंटी फोर, तो क्या हम डिस्प्लेसमेंट बता सकते हैं कितना होगा? अंडर रूट ट्वेंटी फोर का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, तो ट्वेंटी फोर रूट टू मीटर। ये है आंसर जो सौरभ कुमार ने हमको दे दिया था, चिरंजीव ने भी बता दिया था, इन दोनों लोगों ने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया था। फटाफट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये लीजिए अगला क्वेश्चन है आपके सामने, फटाफट इसको सॉल्व करिए। अनीश मंडल, आज के लेक्चर के लिए कोई डीपीपी है? हाँ, डीपीपी बनाऊंगा, बिल्कुल बनाऊंगा और आपको दूंगा भी आज के लेक्चर से रिलेटेड भी, लेकिन थोड़ा सा मैं चाहता हूँ कि टू डी मोशन और प्रोजेक्टाइल दोनों का कंबाइंड डीपीपी आपको दे दूँ, ठीक है ना, और वो आपको मैं प्रोवाइड जरूर कराऊंगा Telegram Channel पर। बिंदास पढ़ते रहिए, आपको सारा स्टडी मटेरियल दूंगा, सारी चीज़ें पढ़ाऊंगा इसी यूट्यूब चैनल पर फ्री ऑफ कॉस्ट। लगातार पढ़ते रहिए, Telegram Channel से भी जुड़े रहिए, ये सब कुछ मिलता रहेगा। और अभी हम इसको और बेटर करने की कोशिश कर रहे हैं, आप थोड़े दिनों में देखेंगे। तो velocity of the particle at t बराबर टू सेकेंड, जल्दी बताइए। चिरंजीव ने बताया है फोर रूट थर्टीन। कोई और है, कोई और है मार्केट में? जरा बताइए सही क्या आंसर आ रहा है भाई लोग। अरे वाह, अनीश का भी फोर रूट थर्टीन। तो चलिए फिर मैं भी देख ही लेता हूँ। तो यहाँ पर आते हैं, आगे बढ़ते हैं। आगे कैसे बढ़ते हैं? आ, एक पार्टिकल वापस से देख लेते हैं, एक पार्टिकल के साथ क्या हुआ, दूसरे पार्टिकल के साथ क्या हुआ। एक पार्टिकल है सिक्सटीन मीटर पर सेकेंड से इधर फेंका गया और इसका एक्सेलेरेशन है four metre per second square इस साइड। दूसरा पार्टिकल जो है वो इस डायरेक्शन में बारह मीटर पर सेकेंड से फेंका गया, ये है बारह मीटर पर सेकेंड से, ठीक है। हमसे पूछा velocity of the particle at t बराबर टू सेकेंड, तो भैया टी बराबर टू सेकेंड पे ये भाई साहब तो वही रहेंगे, बचे कौन से भाई साहब ये ये बताइए दो सेकंड में कितनी वेलोसिटी इनकी हो जाएगी? एक सेकंड में चार कम हो रही तो दो सेकंड में आठ कम हो जाएगी ना बे, इसको ऐसे देखो तो ये कितना बचा आठ, ये कितना है बारह, तो वेलोसिटी की वैल्यू रूट ओवर बारह का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर। क्या भैया कुछ पल्ले पड़ रहा है?
हम्म, तो ये है आंसर, इसको निकाल लीजिए आप, जो भी आए, शायद ये आएगा चार दो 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 चार और नौ, नौ चार तेरह, तो four root thirteen metre per second, ये है आंसर। ये है velocity of the particle at t equals to two second बच्चों, ठीक है। अरे वाह, चिरंजीव, अनीश, आदित्य, सौरभ, सबने ये बात आंसर दिया है सेम, बहुत बढ़िया, शाबाश बच्चों। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, फटाक से ये बताइए minimum velocity of the particle during the journey, जल्दी से, फटाफट, जल्दी जल्दी, फास्ट। तो velocity of particle at t equals to zero second is twenty metre per second and acceleration is four metre per second square as shown. Then find minimum velocity of the particle during the journey. Minimum velocity, वो सारी कहानी जो बताई थी मैंने, v बराबर under root v x square plus v y square होता है। अच्छा, इसमें एक जो है वो x axis के अलोंग वाला वापस से देखते हैं, ओ ये वाला, इसको जो भी एक्सिस आप बोलें, इस साइड जो है वो सोलह से इसको फेंका है और इसका एक्सेलरेशन है four metre per second square, इसकी वेलोसिटी कम होती जाएगी। और दूसरा जो इस डायरेक्शन में फेंका है वो कितने से फेंका है बच्चा पार्टी, वो फेंका है हमने बारह से, है ना, तो बारह मीटर पर सेकेंड से, और ये कांस्टेंट है, ये तो चेंज होनी नहीं है, ये जीरो हो सकती है, तो ये जीरो हो गई तो बची कौन सी, बारह, तो आंसर इज बारह, twelve metre per second, twelve metre per second. अब सुनो, ये कब होगी, ये वेलोसिटी कब अचीव होगी, जब ये जीरो हो जाएगी, टी बराबर फोर पर अचीव होगी कि नहीं होगी? कोइंसिडेंटली अगला क्वेश्चन वही है, पूछने का स्टाइल देख लीजिएगा फटाफट जल्दी से। The time when velocity is perpendicular to acceleration, याद करिए एक्सेलरेशन के परपेंडिकुलर, एक्सेलरेशन अगर एक्स के अलोंग है तो वेलोसिटी को किधर होना चाहिए, वाई के अलोंग। वेलोसिटी को वाई के अलोंग होना चाहिए का मतलब है वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट जीरो, तो वो कब जीरो हो रहा है, चार सेकंड पे, तो इसका आंसर टी बराबर चार सेकंड। क्लियर है बच्चों? चलिए आगे बढ़ते हैं, वही चीज है। अब हम पढ़ने जा रहे हैं प्रोजेक्टाइल मोशन। तो प्रोजेक्टाइल मोशन क्या है देख लेते हैं, क्या कहते हैं। प्रोजेक्टाइल मोशन का मतलब यह है कि एक पार्टिकल को इन जनरल प्रोजेक्टाइल मोशन जो है वो वन डी और टू डी दोनों हो सकता है। अभी हम प्रोजेक्टाइल मोशन केवल और केवल कौन सा पढ़ रहे हैं, टू डी प्रोजेक्टाइल मोशन। ठीक है बच्चों, वन डी पढ़ चुके हैं, याद करिए motion under gravity is projectile motion, one D projectile motion. अब हम पढ़ने जा रहे हैं टू डी प्रोजेक्टाइल मोशन। तो टू डी प्रोजेक्टाइल मोशन को जरा समझने की कोशिश करते हैं। तो बच्चों क्वेश्चन ये है कि एक पार्टिकल को सिचुएशन है, क्वेश्चन तो नहीं बोलूँगा, सिचुएशन है। ये हॉरिजॉन्टल प्लेन है बच्चा पार्टी, यहाँ से इसको फेंका गया है यू वेलोसिटी से, हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल पर फेंका गया है। अब तमाम तरीके की चीज़ें पूछी जा रही हैं। अच्छा एक बात तो आपको पता है, जब कोई पार्टिकल हवा में होता है, हवा में मतलब, हवा में मतलब का मतलब जब किसी के कांटेक्ट में नहीं होता है तो हम हवा में बोलते हैं। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, यहाँ दो एजम्पशन हम लेके चलते हैं। वो एजम्पशन कभी मेंशन करते नहीं है और कोई भी मेंशन करता नहीं है, लेकिन बाय डिफॉल्ट वो एजम्पशन हम लेके चलते हैं। कुछ नहीं दिया गया है तो एजम्पशन है acceleration due to gravity constant रहना चाहिए, डायरेक्शन में भी और मैग्नीट्यूड में भी ऑलवेज डाउनवर्ड। दूसरा एजम्पशन है बच्चों, दूसरा एजम्पशन क्या है? मैकेनिक्स के लिए कौन सा बुक पढ़ना है थ्योरी के लिए? मेरे नोट्स पढ़ने हैं और मेरे वीडियो लेक्चर देखने हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना है बस। तो हम आगे बढ़ते हैं। एजम्पशन पहला जी कांस्टेंट और दूसरा एजम्पशन है बच्चों, पहला एजम्पशन, दूसरा एजम्पशन है पता है क्या? Zero air resistance, zero air resistance, air resistance zero होना चाहिए। इसका मतलब पता है क्या? मतलब कोई और फोर्स नहीं लग रहा है। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, इसका मतलब जब इस समय ये पार्टिकल हवा में टहल रहा होगा, मतलब किसी के कांटेक्ट में नहीं होगा, उसका एक्सेलरेशन जी होगा, that means throughout the free fall उसका एक्सेलरेशन जी होगा डाउनवर्ड। ठीक, यहाँ तक क्लियर? इसका मतलब पता है क्या? इसका मतलब ये है कि ये क्वेश्चन हम ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं। कब किया सर? देखो कब किया, ऐसा क्वेश्चन किया नहीं हमने। ये ई यू, ये थीटा, और मैं आपको जी दे रहा हूँ इस डायरेक्शन में। जी है acceleration due to gravity, particle का एक्सेलरेशन है इस डायरेक्शन में, पार्टिकल की वेलोसिटी है इस डायरेक्शन में। अभी लगातार ऐसे क्वेश्चन करते नहीं आ रहे हैं, करते आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, है ना? क्या करना होगा बोलो? एक्सेस चूज करनी होगी। कौन सी एक्सेस? एक एक्सेलरेशन के अलॉन्ग और एक एक्सेलरेशन के परपेंडिकुलर। गुरुजी एक्सेस हम कोई और नहीं चूज कर सकते? कर सकते, क्यों नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते, उससे आंसर आएगा, बिल्कुल आएगा, लेकिन इन जनरल हम यही एक्सेस चूज करते हैं। इससे मैक्सिमम क्वेश्चन जल्दी से हम लोग आंसर निकाल लेते हैं, थोड़ा कैलकुलेशन ईजी हो जाता है इस कारण से। ठीक है, तो बच्चों अगर मैंने ये डायरेक्शन लिया एक्सेलरेशन का, ठीक है, एक्सेलरेशन का डायरेक्शन, सॉरी एक्सेलरेशन के डायरेक्शन को एक्सेस का डायरेक्शन लिया, तो दो कंपोनेंट, पहला पार्टिकल बोलिए क्या होगा, ऊपर you sine theta से फेंका जाएगा, दूसरा और इसका एक्सेलरेशन कितना होगा, जी डाउनवर्ड, ये एक्सेलरेशन। अनीश मंडल ने पूछा है कि अगर सर एयर रेजिस्टेंस होगा तो क्या करेंगे, पहले एयर रेजिस्टेंस नहीं होगा तो क्या करेंगे सीख लें बेटा, है ना। जब रेजिस्टेंस होगा तब सीख लेंगे, पहले नहीं होगा तब तो सीखे। जैसे हम आप पहले पढ़ते क्या पढ़ते थे, जब शुरुआत में आप लोग आप लीनियर इक्वेशन पढ़ते थे तब हम ये नहीं पूछते थे ना कि क्वाड्रेटिक होगी तो क्या करेंगे, पहले लीनियर पढ़ी थी फिर क्वाड्रेटिक। तो वैसे ही पहले रेजिस्टेंस नहीं होगा ये पढ़ेंगे, ठीक है। दूसरा पार्टिकल बच्चों क्या होगा, you cos theta से। क्या कह सकता हूँ, ये हमेशा कांस्टेंट, ये हमेशा कांस्टेंट वेलोसिटी से चलेगा। दूसरा पार्टिकल चलेगा ना। इन दोनों में क्या चीज़ कॉमन होगी, टाइम। क्या आप सारी चीज़ें कर सकते हैं कि बिल्कुल कर सकते हैं। तो दो चीज़ें मैं आपसे पूछ रहा हूँ और वो दोनों चीज़ें हैं कि आप बताएँ पार्टिकल की मैक्सिमम हाइट क्या होगी, maximum height of the particle, ठीक है। रेंज, रेंज मतलब मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, मतलब जहाँ पार्टिकल दोबारा टकराएगा इसको रेंज बोलते हैं, ये डिस्टेंस को। रेंज की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन है टाइम ऑफ फ्लाइट, मतलब कितने टाइम में पार्टिकल यहाँ से यहाँ तक गिरेगा। तो अगला क्वेश्चन है टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होगा, ठीक। ये हमें करना है। अब मैं जानबूझ करके क्लास को यहीं पर रोक रहा हूं बच्चों, मेरे रोकने का रीजन है, आप ईमानदारी से जो पहली बार पढ़ रहे हैं खासकर उनसे बोल रहा हूं कि वो मैक्सिमम हाइट और रेंज और टाइम ऑफ फ्लाइट सोच के आइएगा, खुद से निकाल के लाइएगा, फिर मैं नेक्स्ट क्लास में कुछ एनालिसिस करूंगा। वैसे मैं कर तो अभी सकता हूँ, टाइम तो है मेरे पास अभी ठीक ठाक है ना। चलिए शुरू हो जाइए, मैक्सिमम हाइट बताइए, रेंज बताइए और टाइम ऑफ फ्लाइट बताइए, अभी करिए। अनीश सॉरी बोलने की जरूरत नहीं है बेटा, आप क्वेश्चन पूछना तो आपका अधिकार है, बिल्कुल सॉरी बोलने की जरूरत नहीं है। अच्छा हुआ ना आपको पता चला, मैं नाराज थोड़ी हूँ। कभी सॉरी नहीं फील करना है, क्वेश्चन पूछने पे एक बच्चे को कभी सॉरी फील नहीं करना चाहिए, वो तो आपका जन्मसिद्ध अधिकार है, है ना। हम्म। कभी नहीं, क्लास में भी नहीं, किसी, किसी के सामने नहीं बेटा। बच्चा तो यही होता है, इसी बात का तो स्टूडेंट होता है कि वो डाउट पूछ सके, और उसको डाउट में डाउट को डिफाइंड अगर कर देंगे तो फिर वो डाउट कैसे रहेगा, है ना।
तो इस क्वेश्चन को थोड़ा कन्वर्ट करते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। कैसे? पहली बात तो मैक्सिमम हाइट को करस्पॉन्डिंग हमें ये समझना पड़ेगा कि मैथमेटिकल इक्वेशन क्या होगी, मतलब मैक्सिमम हाइट का मीनिंग क्या है। अगर मैंने इसको एक्स एक्सिस बोल दिया है बच्चों और इसको वाई एक्सिस बोल दिया है, तो मीनिंग क्या है आखिरकार, है ना, इस बात का कि मैथमेटिकल क्वांटिटी से रिलेटेड क्या मीनिंग है। तो मैं बोलूँगा बड़ा सिंपल है यार। मैक्सिमम हाइट का मतलब क्या है? मैक्सिमम वाई कोऑर्डिनेट, यही है, यही है ना मैक्सिमम वाई कोऑर्डिनेट। याद करो ये क्वेश्चन ऐसा कर चुके हैं। मैक्सिमम वाई कोऑर्डिनेट का मतलब, मैक्सिमम वाई कोऑर्डिनेट का मतलब जब वी वाई जीरो हो जाएगा, पार्टिकल जो वाई एक्सिस के अलोंग है, दो पार्ट में ब्रेक करने को बोला था, ठीक है। पहला पार्ट क्या हुआ, एक को u sine theta, u sine theta से फेंका था, एक्सेलेरेशन जी था, प्लस दूसरा वाला you cos theta से टहल रहा था, कांस्टेंट था, ठीक है। मैक्सिमम वाई कोऑर्डिनेट मतलब वाई वाले पार्टिकल से बात करो, भैया आप मैक्सिमम कितनी हाइट तक जाएंगे, तो हम कहेंगे जब हमारी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी तो वी वाई स्क्वायर मतलब जीरो का स्क्वायर बराबर you sine theta का square minus two g h. तो यहाँ से मैक्सिमम हाइट की वैल्यू आती है बच्चा u square sine square theta upon two g, ये है, ये लीजिए साहब, ठीक है। अच्छा अगली बात पर बताऊं, अगली बात क्या थी? अगली बात थी रेंज क्या होगी, टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होगी। टाइम ऑफ फ्लाइट का मतलब क्या है गुरुजी? टाइम ऑफ फ्लाइट का मतलब ये है कि अगर यहाँ से पार्टिकल को फेंका है तो पार्टिकल कितने समय में वापस से ज़मीन पर गिरेगा। मैंने कहा खास बात किसके साथ होगी, वाई वाले के साथ या एक्स वाले के साथ? मैं कहा वाई वाले के साथ, क्योंकि याद करिए ये क्वेश्चन यही तो बचा, क्या बना ये क्वेश्चन, ये बना कि याद करिए थोड़ी देर पहले पूछा था कि कब ये पार्टिकल एक्स और वाई एक्सेस को कट करेगा, तो आपसे पूछा जा रहा है कब ये पार्टिकल एक्स एक्सेस को कट करेगा। एक्स एक्सेस को कट करने का मतलब वाई कोऑर्डिनेट जीरो कब हो जाएगा, है ना, तो ये पार्टिकल कब वापस आ जाएगा, यही क्वेश्चन बचा बच्चा। वापस कब आएगा जल्दी बोलो, कैसे निकाले? अरे भैया जितने टाइम में जाएगा उतने टाइम में आएगा, और जाने का टाइम और आने का टाइम दोनों को जोड़ दीजिए। तो you sine theta से आपने फेंका है तो कितने टाइम में जाएगा, जब वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, u sine theta minus g t.
क्यों भाई, ये आधा टाइम पीरियड होगा कि नहीं होगा? तो टाइम पीरियड की वैल्यू आ गई two u sine theta by g. या फिर एक चीज और कह सकते हैं sir, displacement y coordinate zero होना चाहिए, तो वाई जीरो, ठीक है, u sine theta t minus half g t square. देखिए यहाँ से भी आ गया टी बराबर two u sine theta by g. जब वाई कोऑर्डिनेट जीरो होगा तो दो बार होगा, कब? देखिए इसी से एक बार टी बराबर जीरो भी तो आ रहा है, इसका एक रूट आ रहा है कि नहीं आ रहा? ठीक, तो टाइम ऑफ फ्लाइट आ गया। चलिए रेंज देख लेते हैं। रेंज देखें, रेंज का मीनिंग क्या है? अरे रेंज का मतलब है, रेंज का मतलब है, ध्यान से सुनना, रेंज का मतलब है x coordinate of the particle when it cuts the x axis. याद करिए, ऐसा भी क्वेश्चन भी कर चुके हैं। पार्टिकल कहाँ पर एक्स एक्सिस को कट करेगा, याद आया कुछ? यानी कि, यानी कि जितने समय में वाई वाला पार्टिकल अपने पॉइंट पर वापस आएगा, उतने समय में हॉरिजॉन्टल वाला पार्टिकल जो डिस्टेंस ट्रेवल करेगा वो रेंज कहलाएगी। ठीक है बच्चों, तो रेंज की वैल्यू कितनी आ गई, you cos theta. ये भाई साहब तो कांस्टेंट वेलोसिटी चलना है हॉरिजॉन्टल वाले। अच्छा, कितने टाइम के लिए चलना है? पूरे ए टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए। तो आर बराबर u cos theta into two u sine theta by g. तो कितना आ गया बच्चों, आ, two sine theta cos theta formula पता होगा ना, तो ये आ गया u square sine two theta upon g. ये लीजिए साहब, रेंज भी आ गई। इसे बोलते हैं रेंज। ये स्टैंडर्ड फॉर्मूले हैं बच्चों, है ना, ये बहुत, अ, यूज किए जाते हैं, मैं यूँ कह सकता हूँ स्टैंडर्ड फॉर्मूले हैं। Range, time of flight, maximum height. ठीक, अब क्या करने जा रहा हूँ, अब मैं ना इनके वेरिएशन देखने जा रहा हूँ। रेंज, टाइम ऑफ फ्लाइट और, अ, मैक्सिमम हाइट के वेरिएशन किसके साथ गुरुजी? थीटा के साथ। बाकी सब फिक्स है। बाकी सब फिक्स का मतलब initial speed of projection fix है, ठीक है, और, अ, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तो फिक्स है ही, तो इनके थीटा के साथ वेरिएशन है। ये देखिए, मैंने इन फॉर्मूलों को एक और फॉर्म में लिखा है, ये थोड़ा सा गलत तरीके से लिखा गया है, मैं लिखता हूँ। You sine theta क्या था बच्चों, क्या मैं कह सकता हूँ इसका वर्टिकल कंपोनेंट था, वाई कंपोनेंट था, तो two u v upon g, two times of vertical component of velocity divided by g. ये u sine square, u sine theta का whole square upon two g, तो उसको लिखा u y square, u y नहीं, u v square vertical upon two g. ठीक है, इसी तरीके से ये क्या आया था, याद दिलाता हूँ, ये आया था यू मैं याद दिलाता हूँ, you cos theta ये था हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, फिर two u sine theta by g, यही तो किया था। अच्छा ये हॉरिजॉन्टल है यू एच, तो two u h into u v upon g, तो two times horizontal component into vertical component divided by g. ऐसे भी रेंज का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, ध्यान रखिएगा इस बात का बच्चों, हाँ नहीं तो मजा किरकिरा हो जाएगा भाई, है ना। चलिए, variation of time of flight with angle of projection, मैंने बोला ना सबके वेरिएशन देखते हैं एंगल ऑफ प्रोजेक्शन के साथ। तो टाइम ऑफ फ्लाइट कितना आया, two u sine theta by g, ये आया। वेरिएशन किसके साथ देखना है, टाइम ऑफ फ्लाइट के साथ। मतलब गुरुजी, मतलब सेम स्पीड से आप ऐसे फेंको, ऐसे फेंको, ऐसे फेंको, ऐसे फेंको, ऐसे फेंको, ऐसे फेंको, तो टाइम ऑफ फ्लाइट किस तरीके से वेरी करेगा, है ना। तो मैंने कहा ये फिक्स है कि ये फिक्स है, ये फिक्स है, इसका मतलब जो साइन थीटा का ग्राफ होगा वही टाइम ऑफ फ्लाइट का ग्राफ होगा, तो ये बड़ा सिंपल सा ग्राफ है। अच्छा थीटा जो है वो हमें जीरो से नब्बे वेरी कराना है, भैया पीछे फेंकने वाले को काउंट नहीं करना है, केवल इस रीजन में देखना है। तो क्या करना है, थीटा जीरो से नब्बे, बस इतना देखना है। तो थीटा जीरो से नब्बे में साइन का कर्व कैसा होता है बच्चा पार्टी, ये, ये पता है यहाँ पर क्या आता है, यही नहीं, यहाँ पर ही नब्बे आता है। तो मैक्सिमम टाइम ऑफ फ्लाइट कब होगा, जब थीटा की वैल्यू बच्चों क्या होगी, नाइन्टी डिग्री। मतलब पूरा ऊपर फेंक दोगे तो मैक्सिमम टाइम में पार्टिकल वापस आएगा, लेकिन स्पीड सेम रखते हुए, इस बात का ध्यान रखिए। रेंज, मैक्सिमम हाइट और टाइम ऑफ फ्लाइट तो आदित्य याद रखना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। तो ये वेरिएशन है एंगल ऑफ प्रोजेक्शन के साथ टाइम ऑफ फ्लाइट का। चलिए मैक्सिमम हाइट का देखते हैं। इनिशियल स्पीड कांस्टेंट इन्होंने दिया है, कोई बात नहीं। मैक्सिमम हाइट के साथ तो एच बराबर u square sine square theta by two g, u square by two g तो कांस्टेंट है। साइन स्क्वायर थीटा का ग्राफ मैं बता देता हूँ। साइन स्क्वायर थीटा का ग्राफ होता है एच थीटा, ये, ये होता है साइन स्क्वायर थीटा का ग्राफ, थोड़ा सा ऐसा ये होता है, ये, ये। तो मैक्सिमम हाइट जो है वो थीटा के साथ कैसे वेरी करेगी, थीटा बराबर जीरो पर भी जीरो होगी, अरे सीधा फेंक दो यार, होगी ना जीरो, ठीक है ना। और ये है पाई बाई टू, ये पाई बाई टू, तो ये वाला नहीं देखना है, ये वाला नहीं देखना है, सिर्फ इतना देखना है, सिर्फ इतना देखना है। तो मैक्सिमम कब होगी मैक्सिमम हाइट, तो आपको पता ही, ऊपर फेंक दो मैक्सिमम हाइट मैक्सिमम होगी। इसके बाद क्या होगी, बढ़-, घटती जाएगी, घटती जाएगी, घटती जाएगी, घटती जाएगी, और सीधा फेंक दोगे तो जीरो होगी, और क्या होगी, तो वही चीज़ है। मतलब थीटा बराबर जीरो पर जीरो, थीटा बराबर जीरो पर जीरो और थीटा बराबर पाई बाई टू पर मैक्सिमम। ये कोई ग्राफ है ही नहीं, इसको हटा देते हैं, रब कर ही देते हैं यार, ताकि कंफ्यूजन ना रहे बच्चों को, ठीक। ये ग्राफ आ गया।
अब रेंज का जो वेरिएशन है ना वो बड़ा इंटरेस्टिंग है, तो मैं चाहता हूँ रेंज का वेरिएशन आप खुद से सोच के आए कि रेंज का वेरिएशन क्या होगा, ये आप खुद से सोच के आए। आर बराबर बस ये बोल देता हूँ U square sine two theta by g होता है। रेंज का वेरिएशन बच्चा पार्टी सोच के आइएगा, इस पर मैं कुछ चर्चा भी करूँगा आपसे, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, नेक्स्ट क्लास में। इस क्लास में तो यहीं पर टाटा बाय बाय मैं आपके साथ कर रहा हूँ, ठीक। तो नेक्स्ट क्लास में प्रोजेक्टाइल मोशन की कुछ और भी बढ़िया चीजें पढ़ेंगे, शानदार बातें पढ़ेंगे। ऐसे ही दो तीन क्लास में प्रोजेक्टाइल मोशन और ये खत्म हो जाएगा, मतलब जनरल टू डी मोशन। फिर हम लोग पढ़ेंगे रिलेटिव मोशन, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।